हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Crazy Knowledge में। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम सभी लोग जानेंगे ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो ये क्लास टेंथ के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है क्लास टेंथ बोर्ड एग्जाम के लिए। तो चलिए आज के इस बेहतरीन से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इन दोनों के बारे में एकदम विस्तार से समझते हैं, इसके उदाहरण क्या होते हैं, इसकी परिभाषा क्या होती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिख लिया है ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं, ऐसे आप सभी को लिख लेना है कुछ इसी प्रकार से हेडिंग बनाकर। ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं ऐसी अभिक्रिया जिनमें उत्पादों के साथ साथ ऊष्मा का भी निर्माण होता है उसे ऊष्मा उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया किसे कहते हैं? अगर आप सभी के बोर्ड एग्जाम में आ जाए तो आप सभी को लिखना है ऐसी अभिक्रिया जिनमें उत्पादों के साथ साथ ऊष्मा का भी निर्माण होता है, यानी कि जो उत्पाद होते हैं इनके साथ साथ ऊष्मा का भी निर्माण होता है, उसे क्या कहते हैं? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। अब जैसे आइए मैं आप सभी को इसको एकदम उदाहरण से समझाता हूँ। जैसे यहाँ पर हम ले लेते हैं कार्बन प्लस ऑक्सीजन। अब ये दोनों, जब ये दोनों अभिक्रिया कराएगा तो बनेगा सी ओ टू प्लस ऊष्मा का निर्माण होगा, प्लस क्या होगा? ऊष्मा का निर्माण होगा। और इधर का जो पूरा पार्ट रहता है इसे बोलते हैं अभिकारक, और इधर का जो पार्ट होता है इसे उत्पाद बोलते हैं। तो जैसे यहाँ पर परिभाषा में लिखा हुआ है ऐसी अभिक्रिया जिनमें उत्पादों के साथ साथ ऊष्मा का भी निर्माण होता है, यानी कि इधर उत्पादों का निर्माण हुआ और इसके साथ साथ जो है ऊष्मा का भी निर्माण होता है, उसे उसे क्या कहते हैं? उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं कहते हैं। तो I hope कि आप सभी को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या होती है ये पूरा एकदम बेहतर से समझ में आ गया होगा। अब आइए दूसरा पॉइंट जानते हैं। जो दूसरा है वो है ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं। तो ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं किसे कहते हैं? ऐसी अभिक्रिया जिनमें उत्पादों के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा अवशोषित होता है। क्या होता है? ऊष्मा अवशोषित होती है, उसे ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं कहते हैं। ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं किसे कहते हैं? तो आप सभी को लिखना है ऐसी अभिक्रिया जिनमें उत्पादों के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा का अवशोषित होता है, यानी कि ऊष्मा की कमी होती है, ऊष्मा उसमें अवशोषित हो जाती है, उसे क्या कहते हैं? ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं कहते हैं। जैसे आइए मैं आप सभी को एक उदाहरण से समझाता हूँ। जैसे हम सभी लोग यहाँ पर ले लेते हैं कैल्शियम कार्बोनेट, यानी कि सी सी ए सी ओ थ्री, ये है कैल्शियम कार्बोनेट, प्लस इसकी अभिक्रिया जो है उष्मा के साथ कराते हैं। तो यहाँ पर उष्मा के साथ जब इसकी अभिक्रिया कराएंगे तो ये बनेगा, तो बनेगा कैल्शियम ऑक्साइड, यानी कि C A O plus calcium oxide plus C O two बनेगा। और ये जो है इसी में उष्मा जो है घुल गया है, यानी कि उष्मा अवशोषित हो गया इसमें। तो इसे ही उष्मा ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं कहते हैं, यानी कि ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें उत्पादों के निर्माण के साथ साथ उष्मा अवशोषित होती है उसे ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं कहते हैं। तो यानी कि अगर आप सभी को जो है ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं समझ में आ गया होगा तो ऊष्माशोषी बहुत ही सिंपल है, यानी कि इसका जस्ट अपोजिट होता है, यानी कि उल्टा होता है, तो आप सभी को समझ में आ जाएगा। तो I hope कि आप सभी को ये बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं कोई और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।